उत्राखन की सरोवर नगरी नेनी ताल अपनी सुंदर्ता के लिए जानी जाती है लेकिन लगादार हो रहे भूसकलन के कारण नगर के अस्तित्व में खत्रा मंडरा रहा है। नेनी ताल और इसके आसपास इतना भारी निर्माण कैसे संबा हो है। प्रसिद्ध इत्यासकार और परियावर अणविद प्रोफेसर एजरावत बताते हैं कि नेनी ताल बेहत समविदनशील है। यहां किसी भी प्रकार का निर्माण नहीं हो सकता है। और तीसरा जो था वो था डेंजरुस जोन। यह था कि आप अपने रिस्पर वहां पर निर्माण कर सकते हैं। यह एक जोन जो था अंग्रेजों को समय और आजादी की बाद भी। जब तक आप रह सकते हैं कि नगरपालिका में अच्छे चेर्मन जैसे जसाओ सिंग बेशी जी जी राय बहादुर मनुनुनाहर लागशा जी जैसे चेर्मन रहे तो नयनिताल था बड़ा सुड़क्षित रहा कि सरकार ने 2006 में ही चीज जाना चाहिए क्योंकि 2006 में जो हमारा ATI है जो हमारा ट्रेनिंग इंस्टिटूट है आई एस और पीसे सॉपस्स के लिए तो योगों ने एक राष्ट्री कारिशाला की थी राष्ट्री सेमिनार की थी और उस सेमिनार में ये कहा गया था कि नयनिताल की भार वाहन शमता जो है वो समाथ्थ हो चुकी है तेरिंग कपैसिटी इस ओवर एंड नो फर्दर कंस्ट्रक्शन शुड भी प्रमिटिट इन नयनिताल लेकिन उनकी बात नहीं मानी गई निर्मान अभी ही चल रहा है और दुख की बात यह है कि अवैद निर्मान जो है यह जादा चल रहा है इसके साथ जो नाले हैं जो हमारे धारे थे उन धारों और नालों के उपर भी निर्मान होने लगा और यह वो नाले हैं जिन को ने जताल की राइफ लाइफ बादिन Всем right यह से जानते हैं बालियाई घाठी की इस चुका है तभी भी 222 शेत जा सकता है इसी तरह से स्थिति आपके जौरिथी सीट में भी होगी। डौरिथी सीट में तो अभी जबरदर्श महुस्खलन आया। और अब लोगों का मानना है कि वो शेत्र जो है वो कभी भी सुरक्षित नहीं बनाया दासकता है। लेकिन हमारा दुर्भाग की यह है कि बलिया नाला जिस पर पूरा नेनी टााल का अस्तित्त है बलिया नाला ढूब रहा है Feelsट इन धनस रहा है, लेकिन ठीक बलिया नाले के बगल में एक रोपवे का निर्मान किया जा रहा है जो की बिलकुल अवयद है, क्योंकि बल्यानाले के बगल में जिस शेत्र पर ए रोपे बनाया जा रहा है उसे तहते है हनमान वाटिका और इस हनमान वाटिका के लिए हाई कोट का निर्ने है कि यहाँ पर कोई निर्मान नहीं किया जाएक अभी लोगों का ध्यान निहाल निहाल नदी जो है वो गवर्मेंट हाउस के नीचे से उसका उद्धगम स्थल है वो शेत्र भी धंसरा है और उस शेत्र में भी आप देखें बहुत जबर्दस भुरुस्कलन आने लगे हैं जो है वो नियंत्रित करना होगा जो पार्किंग पार्किंग का लोग हल्दा कर रह हैं और ट्रेफिक पर कोई कंट्रोल नहीं कर रहा मुझे लगता है कि पार्किंग के आवशक्ता नहीं है ज्यादा आवशक्ता है कि जब तूरिज ज्यादा है उन्हें हल्दवानी में ही रहो ब्या जाना जो हो खुद धंसरा है बल्या नाला की स्थिती आपको आश्चर हो निर्मान नहीं होना चाहिए कुछ नहीं किया जाना चाहिए और बल्या नाला शुट भी रिपेर्ड ऑन वार फुटिंग ये सुप्रीम कोट ने का है लिकिन इसके बावजूर्द वहां पर ये कोईला टाल का ये बन रहा है जो की गलत है ने इताल से तनुश पांडे की रिपाट